हेलो व्यूअर्स, मैं हूं Kaushal Sharma. आज के इस वीडियो में हम जानेंगे ऑपरेटिंग सिस्टम में यूज होने वाली कुछ shortcut की के बारे में। shortcut की हमें हेल्प करती है विदाउट माउस ऑपरेटिंग सिस्टम में कुछ फंक्शंस को परफॉर्म करने के लिए। तो आइए देखते हैं कुछ shortcut कीज। आज हम विन की के बारे में जानेंगे। कीबोर्ड में एक विन की होती है, अगर उस विन की के साथ कुछ की को अगर हम प्रेस करें तो उनके साथ क्या फंक्शंस होते हैं ये हम जानेंगे। तो सबसे पहले की है windows के साथ ई। इसके द्वारा हम Windows एक्सप्लोरर को डायरेक्ट ओपन करा सकते हैं कीबोर्ड के माध्यम से। तो जैसे ही हमने ये Windows और ई की को प्रेस किया तो ये Windows एक्सप्लोरर ओपन हो गया। इसको हम स्टार्ट के अंदर कंप्यूटर पर क्लिक करके भी ओपन कर सकते हैं या डेस्कटॉप पर इस आइकन के द्वारा भी हम Windows एक्सप्लोरर को ओपन करते हैं। व्यूअर्स, दूसरी shortcut की है windows Key के साथ डी। इसके द्वारा हम डायरेक्ट डेस्कटॉप पर आ सकते हैं। जैसे टास्क बार पर बहुत सारे एप्लीकेशन ओपन हैं, अगर इनको एक एक करके क्लोज करते हैं तो काफ़ी टाइम लग जाता है। हम चाहते हैं कि एक दम से हम डेस्कटॉप पर आ जाएं, तो अगर हम Windows के साथ डी प्रेस करते हैं तो एकदम से ये देखिए सभी एप्लीकेशन क्लोज होकर डेस्कटॉप स्क्रीन हमारे सामने ओपन हो जाती है। अगली की जो विन या window key के साथ यूज करना सीखेंगे तो वो है window key के साथ एम की। इसके द्वारा व्यूअर्स हम सभी जो करंट में खुली हुई एप्लीकेशन है उनको एक साथ मिनिमाइज करते हैं। तो ये देखिए ये सारी हमारी Window ओपन है। अब इनको हमें एक साथ सभी को मिनिमाइज करना है तो Window key प्रेस किया और दूसरे हाथ से हमने एम की को प्रेस किया तो ये देखिए सारी की सारी Windows मिनिमाइज हो गई हैं। अगर इन सभी को हम मैक्सिमाइज करना चाहते हैं, सारी एप्लीकेशन जो अभी करंट में मिनिमाइज हो गई हैं, तो इसके लिए है Win plus shift key plus M key. अगर ये तीनों हम एक साथ प्रेस करते हैं तो ये देखिए सभी जो हमने मिनिमाइज कर रखी थी Window वो फिर से रिस्टोर मोड में आ गई हैं।
अगली शॉर्टकट कमांड हम Window key के साथ एरो की के साथ यूज करके सीखेंगे। ये कीबोर्ड में जो up, down, left, right arrow key होती है उनके द्वारा भी हम इसकी शॉर्टकट की बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं Window key के साथ अप एरो की का यूज। व्यूअर्स, Window और अप की से हम किसी भी एक्टिव Window को मैक्सिमाइज करते हैं। जैसे माउस के द्वारा ये जो आप कंट्रोल बटन देख रहे हैं, close button, maximise button, minimise button, तो उन उसमें से ये जो बीच वाला बटन है इसको अगर हम प्रेस करते हैं तो ये देखिए ये मैक्सिमाइज Window रिस्टोर मोड में आ जाती है और अगर हम इसको फिर से क्लिक करते हैं तो ये देखिए ये फिर से मैक्सिमाइज हो जाता है। इसी तरह से जो भी हमारी करंट Window है जो अभी रिस्टोर मोड में है, ये जो आप देख रहे हैं, इसको हमें मैक्सिमाइज करना है तो Window key के साथ ये जो अप एरो की का अगर हम यूज करते हैं तो ये देखिए करंट Window मैक्सिमाइज हो जाती है। और अगर इसको फिर से रिस्टोर मोड में लेके आना है तो Window key के साथ ये जो डाउन एरो की है इसको प्रेस करें तो ये देखें रिस्टोर मोड में जो करंट Window है वो आ गई है। अगली शॉर्टकट की हम देखते हैं Window के साथ राइट एरो की। अगर हम Window के साथ राइट एरो की को प्रेस करते हैं, ये हमारे कुछ एप्लीकेशन खुले हुए हैं, तो ये देखिए जो करंट में जो Window ओपन है वो राइट साइड में अलाइन हो गई है, राइट साइड में सेट हो गई है। अब जैसे हम दूसरे एप्लीकेशन को सेलेक्ट करते हैं और Window के साथ अगर हम लेफ्ट एरो की को प्रेस करें तो ये देखिए दूसरी Window है वो लेफ्ट साइड में अलाइन हो गई है। तो Window को स्क्रीन के लेफ्ट और राइट अलाइनमेंट में अगर हमें सेट करना होता है तो Window key के साथ लेफ्ट की लेफ्ट साइड के लिए और राइट की राइट साइड के लिए यूज करते हैं। अगली शॉर्टकट की के बारे में हम जानते हैं जो Window के साथ यूज होती है, वो है Window के साथ टैब की। व्यूअर्स, जैसे पहले एक की हम यूज करते थे ऑल्ट और टैब के साथ एक से दूसरे एप्लीकेशन में स्विच करने के लिए, इसी तरह से अब हम Window के साथ अगर हम टैब की का यूज करें तो स्विच इसमें भी होते हैं एप्लीकेशन, लेकिन ये इसमें थोड़ा थ्री डी मोड में होती है, यानी फ्लिप होते हैं एप्लीकेशन थ्री डी मोड में। ये देखिए Window के साथ टैब की प्रेस कर रहे हैं तो ये स्विच हो रहे हैं एप्लीकेशन। जो एप्लीकेशन सामने आ रहा है, सबसे पहले आ रहा है, अगर हम वो की को छोड़ देते हैं तो सामने वही एप्लीकेशन आ जाता है। तो हमें ये एप्लीकेशन अब दिखाई देने लगा। Window और टैब से हम करंट में जितने भी हमारे एप्लीकेशन खुले हुए हैं उनको हम स्विच करने के लिए या फ्लिप करने के लिए यूज करते हैं।
अगली shortcut की है Window के साथ आर की। अगर हम Window के साथ आर की का यूज़ करें तो इस तरह से ये रन Window ओपन हो जाती है। तो व्यूअर्स, आपने देखा Window key के साथ यूज़ होने वाले कुछ shortcut की का। अगर हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कृपया इसे लाइक करें, इस वीडियो को सब्सक्राइब करें, जिससे जब भी हम नए वीडियो बनाएँगे तो सबसे पहले वो आप भी देख पाएँगे। इस वीडियो को शेयर करें, जिससे इस वीडियो का नॉलेज और लोगों को भी मिले। धन्यवाद।